हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग बच्चों अच्छे से पढ़ रहे होंगे। अब जो हम लोग आज आपके सामने करने जा रहे हैं बच्चों, प्रोबेबिलिटी है। और प्रोबेबिलिटी आज का जो चैप्टर है बच्चों, ये आपके सबसे लास्ट चैप्टर है ये, है ना। इससे पहले मैंने सारे आपके सिलेबस के सारे चैप्टर दे रखे हैं। आज जो करेंगे प्रोबेबिलिटी में वो बेसिक्स होंगे, इंट्रोडक्शंस इसमें सीखेंगे, यानी टर्मिनोलॉजी जो यूज होती है वो जान रहे होंगे, क्योंकि मुझे पता है ये प्रोबेबिलिटी आप लोग नाइन्थ में पढ़ते हो, टेंथ में पढ़ते हो, इलेवेंथ में पढ़ते हो, ट्वेल्थ में भी पढ़ रहे होगे। तो ट्वेल्थ में जो प्रोबेबिलिटी स्टार्ट होती है बच्चों, वो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी से स्टार्ट होती है। तो बस उससे पहले की जो चीज़ें हैं वो अगर किसी तरह से आपको प्रॉब्लम कर रही हैं, आप नहीं जानते हो सैंपल स्पेस क्या होता है, रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है, अगर ये चीज़ें नहीं जानते हो तो कहीं ना कहीं आपको जरूर कोई ना कोई क्रिएट होगी प्रॉब्लम। तो इसलिए मैं इसमें बेसिक करा रहा हूँ। और ये बच्चों लेक्चर सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, किसी भी क्लास का बच्चा कोई देख सकता है, वो नाइन्थ हो, टेंथ हो, इलेवेंथ हो, जो भी हो वो देख सकता है। बट बेसिकली जो सीरीज है वो ट्वेल्थ के लिए है, ठीक है। तो सभी लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप ट्वेल्थ में हो तो उम्मीद आपसे यही की जाती है कि आपने सारी प्रोबेबिलिटी जो पिछली क्लासेस की वो सब आती है आपको, ठीक है। फिर भी हम आपके लिए बेस के लिए कुछ बेसिक टर्म्स हैं उनको कराने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आप हेडिंग डालिए कुछ टर्म्स के बारे में। पहला है रैंडम एक्सपेरिमेंट। रैंडम एक्सपेरिमेंट एक ऐसा एक्सपेरिमेंट जिसको आप लोग परफॉर्म करो और उसके कुछ आउटकम्स आए, रिजल्ट्स आए। ऐसा नहीं हो कि आपको पता हो हमेशा वही आने वाला है। आपने शायद शोले मूवी देखी थी जिसमें जय और बीरू के बीच में डिसाइड होता है पुल पे कि आप में से हेड और कॉइन कर रहे हो तो ना, टॉस करते हैं, तो वो खोटा सिक्का ही था जिसमें हमेशा एक ही आउटपुट आ रहा था, तो वो फिक्स था, है ना। वो बीरू यानी कि धर्मेंद्र जी को पता था, तो हमेशा वही आउटपुट आता, इसलिए वो जीत रहे थे, ठीक है। सॉरी, उनको अमिताभ जी को पता था, है ना। हाँ खैर, तो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही है, बट हमें रैंडम एक्सपेरिमेंट की बात करनी है तो ऐसा एक्सपेरिमेंट जिसके हमें आउटकम्स नहीं पता है, रैंडमली कुछ भी आ सकते हैं, लेकिन आउटकम क्या-क्या हो सकते हैं ये हम लोग जरूर बता सकते हैं। जैसे कि आपने कॉइन को टॉस किया तो आपको क्या-क्या मिलता है वहां से? आप कहते हो या तो हेड आएगा या फिर टेल आ जाएगा। तो ये दो ही चीजें आ सकती हैं कॉइन को उछालने पे। ऐसा तो नहीं कॉइन को उछालो कोई नंबर फाइव आ जाए, ऐसी तो नहीं चीजें हो सकती हैं। तो जो आउटकम पॉसिबल हैं उनके बारे में अगर हम जानते हैं, और कोई भी अगर रैंडम एक्सपेरिमेंट है तो हम ये नहीं पक्का श्योर है कि ये आएगा या फिर ये आएगा। तो ऐसा एक्सपेरिमेंट जिसके कम से कम टू या दो से ज्यादा आउटकम्स हो, मोर देन टू या उस ठीक टू ही हो, लेकिन ऐसा नहीं कोई एक ही आउटकम हर बार आ रहा हो, है ना। तो आउटकम्स क्या है? रिजल्ट है या आउटपुट है कोई एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करने से जो आता है।
आउटकम्स क्या बच्चे हैं? किसी भी एक्सपेरिमेंट से क्या रिजल्ट आया वो आपका आउटकम है, यानी आउटपुट क्या है, है ना। तो ऐसे रिजल्ट के बारे में जिसके कम से कम दो या उससे ज्यादा आउटकम्स हों, उसको हम कहते हैं ऐसे एक्सपेरिमेंट को रैंडम एक्सपेरिमेंट, जहां पे कुछ भी अचानक हो सकता है। ठीक है, जैसे कॉइन को टॉस करते हो तो क्या क्या आता है, हेड आता है या टेल आता है। अब इसी को लोग शॉर्ट में कैसे लिखते हैं, हेड को एच से और टेल को टी से रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो इस तरह से एच और टी के कॉम्बिनेशन से क्या बनता है, रैंडम एक्सपेरिमेंट की सारी क्या है बच्चों, आउटकम्स हैं, और आउटकम को एक साथ मिला करके जो बनता है उसे बोलते हैं सैंपल स्पेस। क्या बोलते हैं बच्चों, सैंपल स्पेस। जैसे हम लोग जनरली एस से ही रिप्रेजेंट करते हैं, सैंपल स्पेस को हम लोग एस से रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों। तो एस इक्वल टू हेड या टेल इस तरह से आपका आता है। अब बात आती इवेंट। इवेंट किसी भी आप सैंपल स्पेस से कोई एक पर्टिकुलर नेचर उठा करके आप उसका एक एलिमेंट उठा लो। इवेंट क्या है, आपको सैंपल स्पेस में हेड मिला या टेल मिला, इनमें से आप किसी भी तरह से आप अपनी थ्योरी अपनी लैंग्वेज में उसको डिफाइन कर दो कि इवेंट क्या है। इस तरह से आप बोल दो कि इवेंट है हेड आने की, यानी हेड आए ये बात की एक इवेंट हो रही है। तो इवेंट है फॉर हेड, तो इवेंट को हम ई से जनरली लिखते हैं, ई वन ई टू, कई तरह की इवेंट हो सकती है तो उनको ई वन ई टू से हम लोग लिख रहे होंगे। तो यहाँ पे ई वन की जो बात करी गई या ई की जो बात करी, हेड आने की चांसेस या हेड आए, अभी चांसेस की बात ही नहीं है, तो हेड आए तो आपको पता है सैंपल स्पेस किसके बारे में बात हमने करी, कॉइन के ही सब एग्जाम्पल मैं लेकर के समझा रहा हूँ अभी। एक कॉइन को टॉस करो तो वहां से क्या क्या आता है, हेड और टेल आता है, उनमें से हेड आए वो आपकी पर्टिकुलर इवेंट है, तो उसे हम लोग एच, हेड को एच से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इस तरह से हम लोग एक इवेंट को लिख रहे होंगे। यानी इवेंट कहाँ से जनरेट होती है, आपके सैंपल स्पेस से जनरेट होती है। तो आप कह सकते हो कि इवेंट क्या है बच्चों, इवेंट आपके सैंपल स्पेस का एक क्या है, सबसेट है, और सैंपल स्पेस टोटल सबसेट है ना, सबसेट नहीं कहो टोटल सेट है, जहां से बहुत सारे टुकड़े बना के आप उनकी इवेंट के फॉर्म में लिख सकते हो, कुछ ऐसे आप समझ सकते हो। एक और एग्जाम्पल आपने पढ़ा होगा फॉर ए डाइस, ठीक है, फॉर ए डाइस आपने क्या पढ़ा है, उससे क्या क्या मिलता है, आप वन मिलता है, टू मिलता है, थ्री मिलता है, फोर मिलता है, फाइव मिलता है, सिक्स मिलता है, सेवन नहीं, जीरो नहीं, क्योंकि डाइस पे हम लोग जो खेल रहे होते हैं उसमें नंबर वन से लेकर सिक्स तक ही लिखा होता है, तो उनमें से कोई भी ना कोई फेसेस आएगा, उस पर वही जो नंबर है वही आपका आउटकम हो गया, रिजल्ट हो गया। तो वन से लेकर सिक्स तक आपको बच्चों कुछ भी मिल सकता है। तो वो सारे वन क्या है, उस डाइस से एक इवेंट मिल गई हमें, वन आना, टू आना एक इवेंट है, या ऐसे भी आप कह सकते हो इवन नंबर आए इस बात की इवेंट है, हमने इवेंट डिफाइन कर दी यहाँ पे, या इवेंट इवन को बोल दो इवन नंबर आए।
तो बच्चों जब डाइस को आप उछालते हो तो इवन नंबर आए तो दो आ जाए तब भी इवन हो गया, चार आ जाए तब भी इवन है, छह आए तब भी इवन है। तो टू फोर सिक्स आए अगर तो आपकी इवेंट वो बन रही जिसमें आपने क्या डिफाइन किया है, when even number comes. Okay, ऐसे ऑड नंबर आए उस पर भी आप बात कर सकते हो। तो ये आपने बात करी किस पे, इवेंट के लिए। और ये जो टोटल आउटकम का सेट आपने बनाया उसे क्या बोलते हो, सैंपल स्पेस, यानी कैपिटल एस से आप उसे रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। कैपिटल एस से आप उसे क्या कर रहे होंगे, रिप्रेजेंट कर रहे होंगे। अब यहीं पे इवेंट के साथ साथ कहीं कहीं लिखा होता है फेवरेबल इवेंट, हमेशा ज्यादातर यही लिखा होता है फेवरेबल इवेंट। तो प्रोबेबिलिटी निकालने में हम लोग फेवरेबल इवेंट पे ही बात कर रहे होंगे। इवेंट तो बहुत सारी हैं किसी भी सैंपल स्पेस के अंदर, लेकिन फेवरेबल इवेंट का मतलब ये होता है जिसको फेवर किया गया है या फिर जिसको आप निकालना चाहते हो, जिसके लिए आप बना रहे हो चांसेस कि मुझे ये चाहिए, है ना, तो वो आपकी फेवरेबल इवेंट। जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे इवन आप क्या बोल रहे हो, इवन नंबर आ जाए, इवन आपने बोला इवन नंबर आए, इस बात को हम लोग फेवरेबल इवेंट अगर मानते हैं तो हमारी फेवरेबल इवेंट हो गया। और प्रोबेबिलिटी में हम लोग फेवरेबल इवेंट को ही पढ़ रहे होंगे। तो फेवरेबल इवेंट बस यही है जिस इवेंट का फेवर किया जा रहा है क्वेश्चन की तरफ से। इवेंट तो कई तरह की बन सकती हैं, लेकिन उस पर्टिकुलर क्वेश्चन में किस इवेंट को बार-बार बोला गया जिसके लिए हमें कुछ कैलकुलेशन करनी है, तो वो आपकी एक फेवरेबल इवेंट मानी जाती है। ठीक है, तो कुछ बेसिक टर्म्स थे। सैंपल स्पेस क्या होता है, रैंडम एक्सपेरिमेंट क्या होता है, आउटकम्स क्या होता है, इवेंट क्या होता है, ठीक है ना, इस तरह से फेवरेबल इवेंट क्या होता है, सैंपल स्पेस, ये सारी चीजें आप जान चुके हो। अब बात करते हैं प्रोबेबिलिटी की। Probability of an event E, किसी इवेंट ई की बच्चों अगर आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है तो हमेशा उसको लिखा कैसे जाता है, पी लिखा जाता है और ई लिखा जाता है। इसको रीड करते हैं जो मैंने ऊपर लिखा, probability of an event E, P E लिख देते हैं। कैसे निकालते हैं, number of favourable cases upon में total number of cases in sample space, या कुछ लोग सैंपल स्पेस भी, number of cases in sample space ऐसे भी लिख सकते हैं, या टोटल केसेस भी लिखा जा सकता है, total cases in sample space. मैं एस लिख दे रहा हूँ, थोड़ा सेंटेंस बड़ा हो रहा है इसलिए मैं स्मॉल में लिख रहा हूँ, छोटा लिख दिया। अब नंबर ऑफ केसेस कैसे लिखे जाते हैं, टोटल केसेस कैसे लिखे जाएंगे वो सोचो। अगर किसी ने कहा, बैक करके देख लेते हैं, यहाँ पे देखो, जैसे मैं कहूँ एस आपका ये है, तो अगर मैं यहां से ये पूछूं एस के अंदर कितने एलिमेंट है या कितने लोग बैठे, कितनी नंबर हमने लिखी है, क्या क्या उसके अंदर है, 1 से लेकर 6 तक है, कितने हैं टोटल, 6 हैं। जैसे सैंपल स्पेस हमने बनाया था कॉइन के लिए हेड और टेल है, तो उसके अंदर कितने हैं, 2 हैं। कौन कौन है, हेड और टेल है। तो इसी को हम लोग नंबर ऑफ केसेस जब काउंट करते हैं तो एन एस लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है, एन एस। इसको आप कैसे रीड करेंगे, number of element in S कितने हैं, 1 और 2। तो आप उसके पास नंबर लिखिएगा, कौन कौन है नहीं, कितने हैं, कैसे हैं, वो बस काउंट कर लो, टोटल आप उसको लिख दीजिए। तो ऐसे में यहाँ पे अगर लिखूं एन एस तो आप क्या बोल रहे होंगे, N S is equal to कितने टोटल, 6 हैं। ठीक है, ऐसे अगर मैं एन ई लिख दूं यहाँ पर, एन ई मतलब इवेंट ई में कितने लोग, एक ही तो लिखा गया एच को, तो मैं ऐसे 1 लिख रहा हूँ। अगर मैं यहाँ पे एन ई वन लिखूं तो आप काउंट कर लीजिए ई वन के अंदर कितने, 1 2 3, तो एन ई वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 3 आ जाएगी। तो कुछ इस तरह से चीज़ें हमें सीखनी है। ये प्रोबेबिलिटी का बेसिक्स है जो आपको बिल्कुल आते होंगे। मैं यही उम्मीद करता हूँ आपने पढ़ रखा है, बट आपका रिवीजन किया जा रहा है कि आपको कहीं आगे कोई प्रॉब्लम ना क्रिएट हो जाए। ठीक है, आगे चलते हैं। अब प्रोबेबिलिटी आप निकालते कैसे हो, तो टोटल फेवरेबल केसेस, आप फेवरेबल केसेस किसमें, फेवरेबल इवेंट में देखोगे। मान लो कोई इवेंट ई है, उसमें टोटल कितने लोग हैं वो निकालते तो एन ई लिखा जाता है। Total cases in sample space S में कितने हैं काउंट करके लिखना है तो एन एस लिखा जाता है। तो प्रोबेबिलिटी किसी इवेंट की अगर निकालनी पड़ती है तो आप क्या लिखते हो, टोटल केसेस पता हो, फेवरेबल केसेस पता हो, तो फेवरेबल केसेस अपॉन में टोटल केसेस आप कर दीजिए, आपको क्या मिल जाता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट मिल जाती है। इसको रफली ऐसे भी कह सकते हो, आपको कितना चाहिए और कितने में चाहिए। किसी इवेंट की प्रोबेबिलिटी अगर लिखना चाहते हो तो प्रोबेबिलिटी क्या होती है, रफली लिख रहा हूँ, ये डेफिनेशन नहीं है, क्लास में समझाने में बड़ा काम आता है, बच्चों को समझ में आ जाता है इनिशियली जो स्टार्ट करते हैं। कितना चाहिए, कितने में चाहिए, कितना चाहिए जिससे आपका काम हो जाए। काम किस बात का, फेवरेबल इवेंट आपकी सफल हो जाए, है ना, इस तरह से। सपोज करो एक एग्जांपल अगर मैं यहीं पे ले लूं, on throwing a dice, next page पे लेते हैं, इस पेज थोड़ा सा कम है, ठीक है, इसी पर बेस हम लोग ले रहे होंगे। और ये देखो कोई टफ नहीं, आपने सबको चीज़ें पढ़ रखी हैं, ठीक है, तो बस देखते रहिए, थोड़ी देर में हम लोग अपने कंटेंट पे आ रहे होंगे। हालांकि इसमें इंट्रो पार्ट ही है, क्वेश्चन इस तरह से है, on throwing a dice, spelling पे ध्यान ना देना बच्चे, ठीक है। On throwing a dice find the probability of getting number first an even number, second an odd number, third number greater than than 4, ठीक है, बस या और भी लिख लो, ए प्राइम, फिफ्थ में लिख लो अ कंपोजिट। तो इस तरह से हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है, ठीक है। देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे होगा। तो हमसे जो कहा गया है एक डाइस को थ्रो करिए, तो हमारा जो एक्सपेरिमेंट है किस बात का है कि डाइस को फेंकना है, ठीक है। डाइस को जैसे फेंकते हो उसमें क्या-क्या आता आउटपुट, उन सबका कलेक्शन करो तो आपका सैंपल स्पेस बनेगा। सैंपल स्पेस के अंदर क्या आएगा, 1 2 3 4 5 एंड 6 आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें से हमें क्या-क्या चाहिए, हमने किसका फेवर किया, पहले क्वेश्चन में हमने फेवर किया एन इवन नंबर है, तो मान लो इवेंट हमारी वो इवन रही हो, तो इवन के अंदर क्या-क्या आ जाए, 1 2 3 4 5 6 में से ढूंढना है इवन नंबर, तो 2 4 6। अच्छा, सेकंड में कह रहा है ऑड नंबर, इवेंट हमने ई टू मान लिया, ऑड नंबर यानी 1 3 5। आपको इवन ऑड सब पता है, बस आपको काम करना है। ई थ्री इवेंट है, नंबर ग्रेटर देन 4, तो 4 से बड़ी नंबर यानी 5 और 6। ई फोर पे आते हैं, नंबर कैसी हो, प्राइम। प्राइम बच्चों नंबर होती कौन सी है, स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर इज 2, ठीक है ना, नेचुरल नंबर के सेट से बनाई जाती हैं, तो 2 3 5 ये आपकी प्राइम नंबर हो गई। ध्यान रखना 1 ना तो प्राइम है और ना ही क्या है, इसमें समझ में आ जाएगा क्या मैंने बोला, इवेंट 5 नंबर हमने कह दिया जब आपकी कंपोजिट है। कंपोजिट नंबर वो होती है जिसके कम से कम 2 फैक्टर हों, ठीक है, मतलब नंबर इटसेल्फ नहीं, प्राइम नहीं। अगर हम कहें 2, 2 के कितने फैक्टर होते हैं, 1 और 2, तो वो तो नहीं काउंट किए जाएंगे क्योंकि प्राइम है। नंबर इटसेल्फ और 1 तो सबका फैक्टर होता है, तो मोर देन 2 फैक्टर आप कह दो तो आप क्या कहना कि ठीक वो क्या है, कंपोजिट बनेगी। कहां से स्टार्ट होगी, 3 के भी 2 फैक्टर हैं, प्राइम है। कंपोजिट नंबर स्टार्टेड फ्रॉम 4, ठीक है, तो 4 इज द स्मॉलेस्ट, ओके। तो आप क्या लिख रहे होंगे, 4 5 तो प्राइम हो गई, तो 6।
अब डाइस में सिक्स से बड़ी नंबर नहीं आ सकती ना, तो इसको हम फिर नहीं लिख सकते। तो ये आपकी दो, सॉरी प्राइम नहीं कंपोजिट की बात कर रहा हूँ यहाँ पे, इसके लिए सॉरी, कंपोजिट नंबर आपने ढूंढना है तो एटलीस्ट उसके तीन फैक्टर या तीन से ज़्यादा हो जाएं। लेकिन प्राइम है तो एग्जैक्ट टू ही फैक्टर हो। एग्जैक्ट टू का मतलब हो गया one and other than one. अगर मैं केवल कहूँ कि अगर सेवन है तो सेवन के दो ही फैक्टर होते हैं, वन और खुद सेवन, तो ये प्राइम नंबर है। अगर मैं वन की बात करूँ, वन आपका केवल एक ही फैक्टर रखता है, ओनली वन, इसी को चाहो तो वन कह दो या नंबर इटसेल्फ कह दो, तो उसके टू फैक्टर नहीं होते हैं, तो वो कंपोजिट या प्राइम नहीं माना जाता। आप नोट कमेंट में जरूर करिएगा कि one is neither nor, neither nor का मतलब हो गया one is neither prime nor a composite, ये आपको याद कर लेना हो, ठीक है। कमेंट में जितने बच्चे देख रहे हैं सबका ये होना चाहिए कि वन ना तो प्राइम है ना ही कंपोजिट है। चलिए अब मैंने जो आपको लिखाया उसके हिसाब से आप करेंगे, तो मैं यहाँ से आपसे पूछूं एन एस कितना है, आप यहाँ पे एन एस पता करके बताइए कितना है, तो आप कहेंगे सिक्स है। अगर मैं आपसे यहाँ कहूँ एन ई वन कितना है तो आप कहेंगे थ्री है। एन ई टू कितना है, मतलब ई टू में कितने लोग, वन टू थ्री, टोटल तीन लोग। इसमें ऐसे ई फाइव में कितने, ई थ्री में कितने लोग, एन ई थ्री बोलेंगे, दो लोग हैं। एन ई फोर में कितने हैं, तीन हैं। एन ई फाइव में कितने हैं, दो हैं। तो आपने अभी पता कर लिया किसके अंदर कितने हैं। अब प्रोबेबिलिटी निकालनी है ई वन की, पी ई वन कैसे आता है, कितने हैं और कितने में से हैं। आपका काम कितने तरीके से हो रहा है, मतलब कि इवन नंबर कितने तरह से आ रही है, तीन तरह से आती, कितने में से, छह में से, तो three by six simple, one by two, ठीक है, सिक्स लिखा है। ऐसे यहाँ पे ऑड नंबर वन थ्री फाइव आएगा तभी ऑड होगा। कितने तरह से काम बन रहा है आपका, तीन तरह से, कितने में से, छह में से, तो प्रोबेबिलिटी क्या बनेगी, वन बाई फाइनली टू ही आएगा, मैंने सॉल्व करके लिख दिया, थ्री बाई सिक्स लिखते हैं आप। यहाँ पे दो तरह से आपका आ सकता है नंबर ग्रेटर देन फोर, या तो पाँच है या छः। आपका काम कितने तरह से बन रहा है, दो तरह से, कितने में से, छः में से, तो two by six it means one by three. यहाँ पे थ्री बाई सिक्स अगेन, तो कितना आएगा, one by two, and next क्या है, टू है, तो टू बाई सिक्स लिखने के बाद क्या मिलेगा, वन बाई थ्री मिल जाएगा, ठीक है। ये आपने इस तरह से देखा। तो एक अच्छा सा क्वेश्चन हम लोगों ने बेसिक बताने के लिए आपके साथ डिस्कस किया। आई होप ये सब कुछ आपको पता है, ऐसा नहीं कि कुछ भी आप नहीं जानते हो, सब चीज़ें आप जानते हो, अच्छे से जानते हो, बट बेसिक में मुझे वहाँ तक पहुँचाने के लिए चीज़ें बतानी पड़ी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब जानते हैं इवेंट में आपने पढ़ा होगा, या सेट पहले देखते हैं, डिसजॉइंट सेट, डिसजॉइंट सेट कह दो या डिसजॉइंट इवेंट।
डिसजॉइंट सेट या डिसजॉइंट इवेंट। अभी मैंने इवेंट डाल दिया, मान लो दो सेट ऐसे बनाए जाएं, एक सेट ए एक सेट बी, क्या इनमें कोई कॉमन पार्ट है? कॉमन पार्ट तो तब होता है जब ऐसे क्रॉस कर रहे होते हैं ना, तो ऐसा तो है नहीं, इनमें कॉमन पार्ट इतना है, तो यहाँ पे तो कॉमन है, यानी दोनों में इंटरसेक्शन पार्ट है, दोनों में इंटरसेक्शन ए और बी में नहीं है। तो डिसजॉइंट सेट वो होते हैं जब दोनों के बीच में इंटरसेक्शन कितना हो, फाइव, यानी for two set A and B, अगर ए इंटरसेक्शन बी निकालो तो कितना आ जाए, फाइव आ जाए, ए इंटरसेक्शन बी निकालो कितना है, फाइव, तो वो दोनों सेट कैसे हैं, डिसजॉइंट सेट। ऐसे ही इवेंट की अगर बात करूं तो ए और बी दो इवेंट हैं, अगर उनमें कुछ भी कॉमन ना मिले, है ना, जैसे मैंने अभी लिखा था यहाँ पे, मैंने कहा कि ये वाला ले लो, कंपोजिट वाला ले लो, कोई भी एक ले लो, चलो ये लेते हैं इवन या ऑड, ये लेते हैं नंबर प्राइम वाला, और फर्स्ट उठा लो या सेकंड उठा लो, कोई उठा लो, ये दोनों लेते हैं, यहाँ टिक लगाया। इवन में क्या कह रहा है, टू फोर सिक्स है, अब प्राइम है, इस वाले में देखो, इस वाले में देखो कितना कॉमन कुछ मिल रहा है क्या, है या नहीं, तो आप कहेंगे टू दोनों में है, तो इसमें कॉमन है तो ये डिसजॉइंट सेट नहीं है, इसमें इंटरसेक्शन आ रहा है ना टू, तो ये आपके डिसजॉइंट सेट नहीं है। तो ऐसे सेट डिसजॉइंट सेट्स हो सकते हैं जिनमें कोई कॉमन नहीं है। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि आपका फिफ्थ वाला और सेकंड वाला कैसे हैं, डिसजॉइंट सेट। यहाँ पे E one sorry E two and E five are disjoint, are disjoint set. लेकिन हम लोग इवेंट पढ़ रहे हैं ना, तो किसी सैंपल स्पेस की ऐसी दो इवेंट जिनका ए इंटरसेक्शन बी निकालो, E one intersection E two निकालो, हमेशा क्या है, फाई आए, वो इवेंट कैसी होती हैं, आपकी हेडिंग बन गई। नेक्स्ट, म्यूचुअली, ठीक है, एक होता है म्यूचुअली एग्जॉस्टिव, एक होता है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव। एक होता है म्यूचुअली एग्जॉस्टिव, एक होता है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव।